हेलो नमस्कार, welcome to Inculcate Learning. Models of teaching की हम बात करेंगे। ऑलरेडी किसी वीडियो में डिटेल में बात की है, ऑल्दो वो हमने लेवल्स ऑफ टीचिंग की हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, आप वहां से भी डिटेल में जो है वो पढ़ सकते हैं। So this is presented by me Ravina. अगर आपको वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लग रही हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जो आप InculcateLearning को कर दीजिएगा। लेवल्स ऑफ टीचिंग हमने डिटेल में किए हैं, कौन कौन से होते हैं, मेमोरी लेवल, अंडरस्टैंडिंग लेवल और रिफ्लेक्टिव लेवल। एक और जो है लेवल कई बार पूछ लिया जाता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में। मोरिस एल बिगी ने 1976 में एक और लेवल जो है ऐड किया था ऑटोनोमस डेवलपमेंट का, जिसमें इंटेलेक्चुअल लेवल पे या जो नेचुरल रूप नेचुरल वे में जो एक डेवलपमेंट होता है जहां फॉर्मल टीचिंग की जरूरत नहीं पड़ती, वो भी एक ऑटोनोमस डेवलपमेंट नाम से एक लेवल है। बट मेजर तौर पे हम इन तीन लेवल्स को ही पढ़ते हैं और इन तीन लेवल से रिलेटेड ही तीन मॉडल्स हैं हमारे पास, herbartian का, Morrison का और बिगी और हंट्स का मॉडल। अब आप इनसे कनेक्ट कर सकते हैं कि herbartian ने जो है मेमोरी लेवल ऑफ मॉडल दिया है, Morrison ने अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ टीचिंग का मॉडल दिया है और Biggie & Hunt ने रिफ्लेक्टिव लेवल का मॉडल दिया है। सो ये ध्यान रखिएगा। सबसे पहले तो नाम ही ध्यान रखना है कि इन्होंने किसने कौन सा मॉडल दिया है। अब इन मॉडल्स में क्या क्या स्टेप है वो आपको पता होने चाहिए। अब देखिए मेमोरी लेवल ऑफ टीचिंग है ना, सो टीचिंग का मेजर फोकस किस पे रहेगा, फैक्ट्स पे, रटवाने पे, क्रैमिंग पे, ठीक है। तो वो मेमोरी की याद रखनी है चीजें, सो वो मेमोरी लेवल का है, फोकस उस पर रहेगा। अब ऑब्जेक्टिव्स क्या है, अब इसमें स्टेप्स क्या क्या रहेंगे कि आप प्रिपेयर कर रहे हैं, जैसे कि चाहे वो पीके टेस्टिंग ले लीजिए या आप जो आप लेसन प्लान प्रिपेयर कर रहे हैं वो लगा लीजिए। स्टेटमेंट ऑफ एम की आपने क्या पढ़ाना है, प्रेजेंटेशन आप प्रेजेंट करेंगे क्लास के सामने, compare comparison of associations, generalisation और एप्लीकेशन, ये स्टेप रहेंगे। इनमें भी डायरेक्ट कई बार पूछ लिया जाता है कि कौन सा स्टेप किसके बाद आता है। हो सकता है कई बार स्टेटमेंट ऑफ एम को हटा दे और बाकी पांच पूछे जाएं आपसे, तो वो आपको ध्यान रखना है कि अगर ये कोई स्टेप मिसिंग है तो आप उसको स्किप कर दीजिए। सो ये छह के छह स्टेप्स जो है वो आपको ध्यान होने चाहिए। कई जगह पे आपको जो है पांच स्टेप्स मिलेंगे जिसमें स्टेटमेंट ऑफ एम जो है वो आपको नहीं मिलेगा, वो प्रिपरेशन में ही कुछ हद तक इन्वॉल्व कर दिया या प्रेजेंटेशन में इन्वॉल्व करके ले सकते हैं। सो वो आपके जो क्वेश्चन है वो किस तरीके से पूछा गया एग्जाम में उस पर डिपेंड करेगा। Morrison model of understanding level, understanding में क्या होगा, एक्सप्लोरेशन, जिसमें टीचर पीके टेस्टिंग करेगा, प्रेजेंट करेगा चीजों को, बच्चे जो है उसको एसिमिलेट करेंगे, टीचर ने अच्छे से प्रेजेंटेशन में समझा दिया, फिर एसिमिलेशन बच्चे करेंगे उसका, एसिमिले यानी टीचर ने जो समझाया आपको समझ आया या नहीं। ऑर्गेनाइजेशन में टेस्ट जो है वो भी होंगे इसमें, और रिसाइटेशन में जो है बच्चा बिना किसी हेल्प के टीचर को या स्टूडेंट्स को साथ में बोल बोल के बताएगा, रिसाइट करके, यानी ओरल टेस्ट एक तरीके से हम लगा सकते हैं, ओरली समझाएगा अपनी चीजें कि उसको क्या समझ आया। सो ये है understanding level of teaching. Biggie और हंट का टीचिंग मॉडल है रिफ्लेक्टिव लेवल ऑफ टीचिंग का। इसमें क्या होता है कि रिफ्लेक्शन पे, यानी प्रॉब्लम बच्चा कैसे सॉल्व करेगा, तो क्रिटिकल थिंकिंग, रिफ्लेक्टिव थिंकिंग, उस चीज के ऊपर जो है वो ज्यादा फोकस किया जाता है। इसमें दो, दोनों के दोनों जो लेवल्स हैं, जो मेमोरी लेवल है और अंडरस्टैंडिंग लेवल है, वो इंक्लूडेड होंगे। वो हम ऑलरेडी जब लेवल्स ऑफ टीचिंग हमने डिटेल में किया था, आपने कहीं से भी पढ़ा हो आपको पता होगा।
स्टेप्स क्या रहेंगे इसमें? प्रॉब्लम, जो एक प्रॉब्लम है उसको क्रिएट करना या प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन जो है वो क्रिएट करना टीचर ही करेगा यूजुअली स्टूडेंट के लिए। फिर एक हाइपोथेसिस फॉर्मुलेट होगी, उसको वेरीफाई किया जाएगा, डाटा को कलेक्ट किया जाएगा और उस हाइपोथेसिस को टेस्ट किया जाएगा। सो ये जो स्टेप्स हैं ये बिगी और हंट के टीचिंग मॉडल में हम मान के चल सकते हैं। एक चीज जो आपको पता होनी चाहिए वो है टीचिंग पिरामिड। टीचिंग पिरामिड में अगर पिरामिड वाइज देखें तो autonomous development, memory level, understanding level और रिफ्लेक्टिव लेवल। ऑटोनोमस अभी मेजर तौर पे तो हम ये तीन तीन जो लेवल हैं हमारे यही पढ़ेंगे, बट ऑटोनोमस डेवलपमेंट में हमें पता होना चाहिए कि कोई फॉर्मल टीचिंग नहीं होती है। सो वो जो इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट है वो एक नेचुरल वे में अपने आप होता है, इसमें किसी की हेल्प की जरूरत नहीं पड़ेगी। मेमोरी लेवल जो है वो लीस्ट थॉटफुल लेवल होता है क्योंकि इसमें कुछ सोचना समझना नहीं है और सारा का सारा बच्चा खुद याद कर रहा है। अंडरस्टैंडिंग लेवल थॉटफुल होगा, रिफ्लेक्टिव लेवल मोस्ट थॉटफुल होगा। अब ये देख लीजिएगा यहाँ पे टीचर का रोल सबसे ज्यादा होता है, बच्चा पैसिव मोड में लगा लीजिए। अंडरस्टैंडिंग में जो है वो मेजर तौर पे टीचर का ही रोल रहेगा, तो प्राइमरी जो स्पेस ऑक्यूपाई करेगा वो टीचर होगा, सेकेंडरी स्पेस स्टूडेंट ऑक्यूपाई करेगा। रिफ्लेक्टिव लेवल में स्टूडेंट ज्यादा एक्टिव है, सो हम बोल सकते हैं कि स्टूडेंट जो है वो प्राइमरी लेवल पे फोकस में है। तो ये थे models of teaching. अगर आपको कुछ समझ ना आया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ऑल्दो इसमें सिर्फ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन थी जो आपको याद ही करनी पड़ेगी किसी भी competitive exams के लिए। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जो है आप InculcateLearning को कर दीजिएगा। So this was all about today. Thank you so much for watching.